जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं जुलाई 2023 से कितना परसेंट D.A या फिर D.R होगा। कुछ आंकड़े लेकर आया हूं मैं आपके साथ, उससे मैं आपको बता सकता हूं कि अप्रॉक्स जुलाई 2023 से कितना परसेंट D.A होगा या फिर D.R होगा। Consumer price index month of March 2023 has been released on 28/4/2023। जैसा आपको पता है जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है उसका जो आंकड़ा है मार्च 2023 का वो रिलीज हो गया था 28 अप्रैल को। तो इसके अनुसार हम क्या अंदाजा लगा सकते हैं कि जुलाई 2023 से कितना परसेंट D.A या फिर D.R होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट पेंशनर्स या फिर एम्प्लॉय अभी कितना D.A या फिर D.R ले रहे हैं? अभी ले रहे हैं 42%। 42% उनका D.A या फिर D.R है पेंशनर्स के लिए, 42%। During the end of January 2023 is 43.08, यानी जब जनवरी 2023 का महीना बीता उसके बाद जो आंकड़े निकल के आए वो कितने परसेंट था? 43.08। फिर फरवरी 2023 का 43.79। ऐसी जब मार्च खत्म हो गया उस टाइम था 44.46। आगे समझते हैं, within 3 month the increase in confirm to 2.46, यानी इतना इतना इंक्रीज हमें देखने को मिला 3 महीने के भीतर। आगे समझते हैं, in case if there is no change in cost index up to June 2023, यानी जून 2023 तक आते आते अगर कोई चेंज नहीं होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में, कॉस्ट इंडेक्स में, तब एग्जिस्टिंग पॉइंट्स के अनुसार ये होगा 45.74। जैसा आपको पता है अभी 42% D.R या फिर D.A चल रहा है, तो अगर कोई चेंज नहीं होता है जून 2023 तक कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में इनके आंकड़ों पर, तो कितना होगा? 45.74। तो इसका मतलब है it will be more than 46% above, यानी 46% से ऊपर ही जाएगा अगर कोई चेंज नहीं मिलता है हमें। तो हमारा D.A/D.R कितना परसेंट होगा जुलाई 2023 से? लगभग 4%। Hike will be 4% ensured, यानी कितना इंक्रीज होगा? 4% D.A/D.R हो सकता है जुलाई 2023 से। यानी दोस्तों हमारा कितने D.A/D.R बढ़ सकता है? 46% तक, 42 से 46% तक हमारा D.A/D.R हो सकता है, 4% बढ़ने की उम्मीद है। तो दोस्तों it will be more than 46% above, यानी 46% तक भी बढ़ सकता है और 46% से ऊपर भी जा सकता है।
तो दोस्तों 4% यहाँ पे उम्मीद है कि 4% बढ़ जाए जुलाई 2023 से, इससे ऊपर भी बढ़ सकता है। तो दोस्तों ये चीजें मैंने आपको समझाई, 42 से 46% तक हो सकता है आपका D A D R। I hope इन चीजों को आप समझ गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.